Hello everyone, very good morning to all of you. दिन की शुरुआत करेंगे 17 अप्रैल 2024 के करंट अफेयर के साथ। सभी न्यूज़ इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए वीडियो को अंतिम तक ध्यान से देखिएगा। करंट अफेयर की पीडीएफ Static GK के साथ आप मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर दिया हुआ है। और रामनवमी की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज जो ऑफर पूरे नवरात्र भर से चल रहा था, आज उसका आखिरी दिन है। आज ये ऑफर रात 12 बजे तक केवल चल रहा है, तो आपके पास समय है 12 बजे तक आप नवरात्रि 50 कोड का यूज करके एग्जाम इंजन एप्लीकेशन में मेरा कोई भी बैच अवेल कर सकते हैं। एक नया बैच भी मैंने लॉन्च कर दिया है। इस बैच में एक ही बार में आपको जीएसजी के साथ में कंप्यूटर, इसके अलावा रीजनिंग, इंग्लिश और मैथ्स, पूरा वन स्टॉप सॉल्यूशन बैच है। सब कुछ इसमें कवर है एक ही बैच में, तो आप उसे भी अवेल कर सकते हैं। ये आपके पास आज एक अच्छा चांस है जिसमें आप हर एक बैच में सीधे-सीधे आधे प्राइसेस पर उन्हें अवेल कर पाएंगे। आपको पता ही है मेरा Foundation Batch स्टेट पीसीएस या फिर राज्य का कोई भी एग्जाम हो या फिर स्पेशली एसएससी का कोई भी एग्जाम हो या डिफेंस का एग्जाम हो, सीडीएस तक, हर एक के लिए अप्रोप्रिएट है। अब शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहले बात कर लेते हैं कल के क्वेश्चन की। कल मैंने आपसे सवाल यह पूछा था कि पुलिकट झील जो है यह भारत के कौन से राज्य में स्थित है? तो पुलिकट लेक स्थित है आंध्र प्रदेश के अंदर। एक इंपॉर्टेंट बात, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील अगर आपसे पूछा जाए तो ये कौन सी है? ये उड़ीसा में स्थित है चिल्का लेक। इसको क्या बोलते हैं? चिल्का। ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। लेकिन कभी-कभी आपसे पूछा जाता है कि दूसरे नंबर की सबसे बड़ी झील भारत की खारे पानी की कौन सी है, तो सेकेंड लार्जेस्ट है पुलिकट लेक, जो कि आंध्र प्रदेश में कोरामंडल कोस्ट पर स्थित है। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है, क्या आपको पता है? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। अगर आपको पता है तो आप ये भी बताइए कि आंध्र प्रदेश की तीन कैपिटल हैं बेसिकली। अगर नहीं पता है तो कल मैं आपको बताऊंगा। आपको ये जानकर अचंभा होगा कि आंध्र प्रदेश की तीन कैपिटल हैं और ये कुछ टाइम पहले ही अभी अनाउंस करी गई थी, करीब दो साल हो गए हैं इनको अनाउंस किए हुए आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। अब शुरू करते हैं करंट अफेयर। ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने बॉलीवुड स्टार संजना सांघी को अपना ब्रांड एम्बेसडर डिक्लेयर किया है? जो आपको पिक्चर में यहाँ पर दिखाई दे रही हैं, यही है संजना सांघी। तो इनको स्पेस इंडिया के द्वारा ब्रांड एम्बेसडर डिक्लेयर किया गया है। स्पेस इंडिया जो है ये इसरो की ही एक ट्यूटर ऑर्गेनाइजेशन है। मतलब कहने का ये स्पेस इंडिया इसरो का ही एक संस्थान है जो कि पूरे भारत भर में बच्चों को स्पेस के बारे में जानकारी देता है और उन्हें पढ़ाने का काम करता है। स्पेस इंडिया की तरफ से आज तक डेढ़ मिलियन बच्चों को, 1.5 मिलियन बच्चों को इस तरीके के स्पेस के ऊपर कोर्सेज पढ़ाए जा चुके हैं।
संजना सांघी जो है ये केवल बॉलीवुड स्टार ही नहीं है, इसके अलावा ये यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम में यूथ चैंपियन के रूप में भी कार्यरत हैं और ये यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली से लेडी श्रीराम कॉलेज से गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं, पढ़ाई में भी काफ़ी अच्छी हैं। और इन्होंने 2011 में एक रणबीर कपूर की मूवी आई थी रॉकस्टार, उसी में डेब्यू किया था। तो तब से लेकर आज तक ये बॉलीवुड में काफ़ी बेहतरीन मूवी कर चुकी हैं और यूनाइटेड नेशंस में भी इन्होंने अपनी छाप छोड़ी हुई है। इन्होंने अभी कुछ टाइम पहले 2020 में सुशांत सिंह राजपूत के साथ भी एक मूवी करी। इनको कौन नहीं जानता है, सलमान रुश्दी हैं। इनके द्वारा एक नई किताब लॉन्च करी जा रही है जिसका नाम क्या है, तो इनकी नई किताब आ रही है, इसका नाम है नाइफ। क्या नाम है? नाइफ। सलमान रुश्दी के ऊपर एक बार न्यूयॉर्क में आ, ये एक मंच में भाषण दे रहे थे और वहां पर एक चाकूधारी ने इनके ऊपर हमला कर दिया था, जिसकी वजह से इनकी एक आंख की रोशनी चली गई। तो इन्होंने ये पूरा वाक्य इस किताब में लिखा हुआ है, इसी वजह से इस किताब का नाम है नाइफ। ओके, सलमान रुश्दी अपने करियर में बुकर प्राइज से भी सम्मानित किए जा चुके हैं, जो कि किसी भी ऑथर के लिए सबसे बड़ा सम्मान होता है, और ये ब्रिटिश अमेरिकन मूल के ऑथर हैं। विश्व कला दिवस प्रत्येक वर्ष कौन से दिन मनाया जाता है? तो वर्ल्ड आर्ट डे हर साल मनाया जाता है 15 अप्रैल को। 15 अप्रैल को इसलिए मनाया जाता है कि चौदह सौ बावन में 15 अप्रैल के दिन लियोनार्डो दा विंसी, दुनिया के सबसे प्रसिद्ध चित्रकार, इनका जन्म हुआ था। इस वजह से 15 अप्रैल को ही उनकी बर्थ एनिवर्सरी के रूप में वर्ल्ड आर्ट डे मनाया जाता है। और दा विंसी जो है ये इटली से बिलोंग करते थे। ये मूर्तिकार भी थे, चित्रकार भी थे और इसके अलावा संगीत वगैरह का भी शौक रखते थे, लेकिन प्रमुख रूप से ये चित्रकार हुआ करते थे। इनकी पेंटिंग्स वर्ल्ड फेमस है। ये कौन सा भारतीय स्टेडियम है जो कि पहला ऐसा स्टेडियम बन गया है जिसने हाइब्रिड पिच टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट किया है? तो ये है हिमाचल प्रदेश का स्टेडियम और इसको बोलते हैं Himachal Pradesh cricket association stadium, जो कि हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में स्थित है। और इसमें आईपीएल भी होते रहते हैं, इंटरनेशनल क्रिकेट भी इसमें आयोजित किया जाता है। अब देखिए हाइब्रिड पिच टेक्नोलॉजी है क्या। इसके तहत नीदरलैंड से स्पेशली एक घास लाई गई है, इसका नाम है सिस ग्रास। क्या नाम है? सिस ग्रास। इस घास को लाकर यहाँ पर पिच बनाई गई है। और आमतौर पर भारत में जो स्टेडियम में पिचेस होती हैं वो काफ़ी स्लो होती हैं, मतलब कहने का जिनको हिंदी में बोलते हैं पाटा पिचेस, जिसमें गेंद उठती नहीं है और जो बॉलर्स होते हैं उनको बहुत कम मदद मिलती है। स्पेशली जो फास्ट बॉलर्स हैं उनके लिए लगभग भारत की पिचों में ना के बराबर चीज़ें होती हैं। ज़्यादातर बैट्समैन के लिए ही अच्छी पिचेस हैं भारत में, लेकिन ये पिच काफ़ी हट के होगी, इसमें अतिरिक्त उछाल मिलेगा और जो पेसर हैं और जो फास्ट बॉलर्स हैं उनको यहाँ पर फायदा मिलेगा।
कौन सा संस्थान है जिसने भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ रिसर्च एंड डेवलपमेंट को लेकर पैक्ट साइन किया है? तो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड जो कि एक नवरत्न कंपनी है और डिफेंस के लिए इक्विपमेंट बनाती है, इन्होंने आईआईटी मंडी के साथ पैक्ट साइन किया है रिसर्च एंड डेवलपमेंट को लेकर। मंडी कहाँ पड़ता है? यह भी हिमाचल प्रदेश में ही पड़ता है। तो आईआईटी मंडी अब भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ मिलकर रिसर्च एंड डेवलपमेंट करेंगे आधुनिक तकनीकी क्षेत्र में, ताकि आने वाले समय में मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के अंतर्गत हमारी डिफेंस को बेहतरीन से बेहतरीन इक्विपमेंट्स दिए जा सकें। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड जो है, इसकी स्थापना 1954 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है बेंगलोर और इसके चेयरपर्सन कौन है? इनका नाम है भानु प्रकाश श्रीवास्तव। भानु प्रकाश श्रीवास्तव। ये जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं, इनका नाम है डेरेक अंडरवुड और ये एक क्रिकेटर थे और स्पिनर थे। 78 की एज में इनका निधन हो गया। ये कौन से देश के क्रिकेटर थे? तो ये इंग्लैंड के क्रिकेटर थे डेरेक अंडरवुड। इनका हाल ही में निधन हो गया। इन्होंने अपने कार्यकाल में 15 साल तक क्रिकेट खेला है इंग्लैंड की तरफ से और इतना ही नहीं, इन 15 सालों में छियासी टेस्ट मैच इन्होंने खेले हैं और 26 वनडे मैचेस खेले थे। इन्होंने अपने पूरे करियर में 297 विकेट लिए हैं, मतलब करीब करीब 300 विकेट लिए थे। एंड इवन आज तक भी ये इंग्लैंड के इकलौते ऐसे स्पिनर हैं जिसने सबसे ज्यादा विकेट लिए हैं। मतलब इनका निधन हो गया उसके बाद भी आज के जो इंग्लिश स्पिनर क्रिकेटर हैं वो इतने विकेट नहीं ले पाए हैं और पूरे दुनिया में छठवें नंबर के वो स्पिनर हैं जिन्होंने सबसे ज्यादा विकेट लिए हुए हैं। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस, इनके करियर में रिटायर होने के बाद ये दो क्रिकेट क्लब के प्रेसिडेंट भी रहे हैं। एक तो ये 2006 में कैंट क्रिकेट क्लब के भी प्रेसिडेंट रहे थे और 2008 में उसके बाद ये काफ़ी बड़ा क्रिकेट क्लब है जिसको बोलते हैं मेरिलबोन क्रिकेट क्लब एमसीसी, इसके भी प्रेसिडेंट रह चुके हैं। एमसीसी के प्रेसिडेंट कुछ टाइम पहले कुमार संगकारा भी अपॉइंट किए गए थे। हाल ही में एक रिपोर्ट आई है, इस रिपोर्ट में बताया गया है कि ये कौन से एयरपोर्ट है दुनिया के जो कि सबसे ज़्यादा बिजी एयरपोर्ट है। इसमें दिल्ली एयरपोर्ट ने कौन सी रैंक सिक्योर करी है? तो दिल्ली एयरपोर्ट, जिसको आईजीआई मतलब इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी बोला जाता है, इसने दसवीं रैंक सिक्योर करी है इसमें। और पूरे भारत भर में भी आईजीआई जो एयरपोर्ट है ये सबसे ज़्यादा बिजी एयरपोर्ट है। और साल 2023 में अगर बात करें तो इस रिपोर्ट में बताया गया है कि 2023 में सात दशमलव दो दो करोड़ पैसेंजर्स ने दिल्ली एयरपोर्ट से यात्रा करी है। पूरे दुनिया में नंबर वन पे बिजिएस्ट एयरपोर्ट कौन सा है? तो जैसा कि हमेशा से ही वो एयरपोर्ट रहता है और इस बार भी रहा है, यह है अमेरिका का अटलांटा एयरपोर्ट, नंबर वन पे बिजिएस्ट एयरपोर्ट है। सेकंड नंबर पे दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और तीसरे नंबर पे जो रहा ये भी अमेरिका का एयरपोर्ट है जिसको बोलते हैं डालास एयरपोर्ट। और एक काफ़ी बिजी एयरपोर्ट रहता है जिसका जिक्र हमेशा होता रहता है, यह है जापान का टोक्यो इंटरनेशनल एयरपोर्ट। ये इस बार पांचवें स्थान पर रहा है। बाकी पूरी लिस्ट मैंने पीडीएफ में दे दी है, आप टेलीग्राम से पीडीएफ जरूर पढ़ लीजिएगा।
मार्च 2024 में होलसेल प्राइस इंडेक्स इन्फ्लेशन कितना रहा, मतलब होलसेल मार्केट में मुद्रा स्फीति कितनी रही है? तो ये रही 0.53%। और पिछले के कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो जनवरी में यह थी 0.27% और फरवरी के महीने में यह हुई 0.20% और अब मार्च के महीने में 0.53% रही, सीधे काफ़ी ऊपर पहुंच गई। और इसका यह असर पड़ा कि इस टाइम पर बाजार में नेचुरल गैसेस हो गई, पेट्रोलियम हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गई, ठीक है, मशीनरी हो गई और फूड आइटम्स हो गए, खाने के जो आइटम्स हैं, इन सब के रेट मार्केट में इस टाइम पर बढ़ गए हैं, मतलब महंगाई बढ़ गई है। एक कंपनी है जिसका नाम है इंडिया मॉर्टगेज गारंटी कॉरपोरेशन, ये होम लोन देने का काम करते हैं। इन्होंने कौन से बैंक के साथ पैक्ट साइन किया है? तो इन्होंने हाल ही में बैंक ऑफ इंडिया के साथ पैक्ट साइन किया है। अब इसका सीधा मतलब यह है कि बैंक ऑफ इंडिया के जो कस्टमर्स हैं उनको होम लोन की facility India mortgage guarantee corporation की तरफ से दी जाएगी। और इनकी खास बात यह है कि आमतौर पर जो इनके रेट ऑफ इंटरेस्ट रहते हैं वो बैंकों से कम रहते हैं, इस वजह से इसका फायदा बैंक ऑफ इंडिया के कस्टमर्स को मिलेगा और इसमें फायदा इंडिया मॉर्टगेज का भी होगा। बैंक ऑफ इंडिया जिसकी स्थापना सन 1906 में करी गई थी, काफी पुराना बैंक है और हेड क्वार्टर है इसका मुंबई। इसके सीईओ हैं रजनीश कर्नाटक। क्या नाम है? रजनीश कर्नाटक। और इंडिया मॉर्टगेज की अगर बात करें तो 2012 में इस कंपनी की स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर है नोएडा। महिंद्रा ग्रुप कौन नहीं जानता है? जी हाँ, महिंद्रा थार, महिंद्रा एसयूवी, ठीक है। तो महिंद्रा ग्रुप के द्वारा 1200 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया जाएगा कौन से राज्य में, और इस पैसे की मदद से महिंद्रा के द्वारा एक हाइब्रिड पावर प्रोजेक्ट की स्थापना करी जाएगी। तो ये 1200 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेंगे महाराष्ट्र में। और यहाँ पर देखिए ये करेंगे क्या, ये जो हाइब्रिड पावर प्रोजेक्ट है, यहाँ पर हाइब्रिड का मतलब ये है कि पहली चीज तो ये कि ये रिन्यूएबल एनर्जी प्लांट होगा, ओके। लेकिन यहाँ पर दो तरीके की रिन्यूएबल एनर्जी प्लांट को सेटअप किया जाएगा। एक तो विंड एनर्जी, जिसमें हवा से बिजली बनाई जाती है, जिसमें पवन चक्कियां लगाई जाती हैं, और दूसरा होगा सोलर एनर्जी, जिससे कि सोलर पैनल्स की मदद से बिजली का उत्पादन किया जाता है। तो जो विंड एनर्जी है उसके लिए 101 मेगावाट का टारगेट रखा गया है और जो सोलर एनर्जी है उससे 52 मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाएगा। तो टोटल अगर देखा जाए तो 150 प्लस मेगावाट बिजली का उत्पादन करेगा ये प्लांट, जो कि महिंद्रा के द्वारा स्थापित किया जाएगा महाराष्ट्र के अंदर। और इसी के साथ ही यह महाराष्ट्र के अंदर सबसे बड़ा पावर प्लांट बन जाएगा। और इसके अतिरिक्त अगर बात करी जाए तो जब इतनी बिजली उत्पादित करी जाएगी तो इसकी वजह से चार लाख बीस हजार टन सीओ टू एमिशंस को भी कम किया जाएगा। मतलब जो कार्बन उत्सर्जन होता है, जितना कि पॉल्यूशन होता है तो चार लाख बीस हजार टन सीओ टू उत्सर्जन की भरपाई इससे हो पाएगी। ये कौन सा फुटबॉल क्लब है जिसने एक हिस्टोरिक माइलस्टोन अचीव किया है इस टाइटल को जीतकर, जिसका नाम है बुंदेसलीगा टाइटल? तो बुंदेसलीगा टाइटल पहली बार जीता है और इस क्लब का नाम है बेयर लेवरकुसेन। क्या नाम है? बेयर लेवरकुसेन। और इन्होंने फाइनल में हराया है बायर्न म्यूनिख को। अब ये जो बुंदेसलीगा टाइटल है ये जर्मनी के अंदर फुटबॉल का सबसे बड़ा डोमेस्टिक टाइटल है, ठीक है, जो कि हर साल खेला जाता है। और पिछले 11 बार से लगातार बायर्न म्यूनिख क्लब जो है वो इसको जीतता आ रहा था, लेकिन इस बार बेयर लीवरकुसेन ने इस बार इनका तख्ता पलट कर दिया और ये टाइटल अपने नाम कर लिया है। रिपोर्ट जारी करी गई है, इस रिपोर्ट को बोलते हैं ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच। इसके आधार पर साल 2000 से लेकर आज 2024 तक भारत में कितने मिलियन हेक्टेयर जो वन है वो कम हो गए हैं। तो ये रिपोर्ट बताती है कि भारत में 2.33 मिलियन हेक्टेयर एरिया के वन जो हैं वो पूरे तरीके से गायब हो गए हैं, और ये सिर्फ इस वजह से कि लगातार शहर बढ़ते चले जा रहे हैं और गाँव खत्म होते चले जा रहे हैं, लगातार कंक्रीट की बिल्डिंग्स बनती चली जा रही हैं जिनकी वजह से ग्रीनरी खत्म होती जा रही है। और हमने पिछले 23 सालों में 2.33 मिलियन हेक्टेयर ग्रीनरी को खत्म कर दिया है, जो कि अपने आप में आगे बन, आगे चलकर भारत के पर्यावरण की दृष्टि से बहुत ही ज्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट छोड़ेगी आने वाले टाइम पर। और इसकी वजह से आप ये समझ लीजिए कि प्रत्येक वर्ष 89 मिलियन कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन और ज्यादा बढ़ गया है। अब मेरा आज का सवाल आपसे, कंप्यूटर में जो पावर बैकअप्स होता है उनके लिए हम लोग यूपीएस यूज करते हैं। आपको बताना है यूपीएस में यू का मतलब क्या है, यूनिवर्सल, अनइंटरप्टेड, यूनिफॉर्म या फिर यूजर। कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। आज रामनवमी, क्या आप सभी को शुभकामनाएँ। और आज रात 12 बजे तक ही आप इस ऑफर को अवेल कर सकते हैं। एग्जाम इंजन एप्लीकेशन का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और इन बैचेस के लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। मेरा जीएसजीके का Foundation Batch या फिर आप सीपीओ, एमटीएस या सीएचएसएल का एग्जाम दे रहे हैं तो उसके लिए डुओ बैच भी लॉन्च किया है, जिसमें आप जीएसजीके और रीजनिंग दोनों अवेल कर सकते हैं। दोनों इस बैच में कंप्लीटेड है। हर एक बैच में फ्लैट 50% ऑफ है, आधी फी आपको पे करके पूरा बैच आज की डेट में मिल जाएगा। ये ऑफर कल नहीं रहेगा, सिर्फ आज ही तक है, आज रात 12 बजे तक। और इसके अलावा आप Foundation Batch जो है मेरा, उसमें मैंने क्या-क्या कवर किया हुआ है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। History, polity, geography, science, economics, computer और वन लाइनर का क्रैश कोर्स और पिछले 5 सालों के पीवाईक्यूज। एक नया ऑप्शन और है आपके पास एग्जाम इंजन में, मैंने एक नया बैच लॉन्च किया है जिसमें कि आपको एक ही बैच में जीएस पूरी मिल जाती है, साथ में मैथ्स आपको पूरी मिल जाएगी और रीजनिंग आपको मिल जाएगी और इंग्लिश मिल जाएगी। एग्जाम इंजन एप्लीकेशन के बाकी टीचर्स ने इन तीनों सब्जेक्ट को वहां पर कवर किया है और जीएस पूरी मैंने यहाँ पर कवर करी हुई है। तो इस बैच का भी आप फायदा आज ले सकते हैं। बैचेस के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम भी आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से ज्वाइन कर लीजिए।
तो आज की बात यहीं तक रहेगी। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।